हेलो बच्चों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल टॉपर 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 में तो हम लोग आज पढ़ने वाले हैं क्लास एट एंपी बोर्ड हिंदी के सिक्स लेशन के क्विस्चन अंसर तो क्या है पार्च है हम पिछले वीडि करेंगे तो अब लोग जल्दी से अपने दोस्तों के बाद सी वीडियो को भेज दीजिए सेयर कर दीजिए वाटस अप या फैस्बूक के माद्यम से ताकि वही फ्री वीडियो क्लास का फायदा उढ़ा सके और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि मैं कोई वीडियो बहुत प्रस्त में पहरा प्रस्त क्या बोल रहा है निमली की सब्दों के अर्थ सब्दों को से खोज कर लिखिए तो आप लोग हम सब्द के अर्थ बोलते जाएंगे आप लोग वीडियो को रोग रोग के अपने नोट्स में अच्छे से लिख लीजिए ठीक उसके बाद बीडियो चल् grew up जाएंगे बढ़ा के देख सकते हैं तो पहले नंबर पर किया ध्या का देखिए क्या है पक तो पंची कर क्या होगा अर्थ पक्षी जो आस्माने पक्षी उड़ते हैं उन्हें को क्या बोला जाता है चाणी का और्थ होता है हिंदी में छोड़ कर ठीक कू कुवा जिससे पहले के लोग पानी भरते थे अब तो बहुत कम इस्तमाल होता है कहीं कहीं बहुत ही जहां पिछड़ा चेत्र वहां को एक इस्तमाल किया जा रहा है अब तो बहुत सारे साधन उप्लब्द है क्यों किस्तमाल बंध हो गया है तो कूप का अर्थ क्या होता है करगें लिखते चलिए इसको अपने नोट में एक तरह से आगो बढ़ते हैं अम्बूझ का अर्थ क्या होता है कामर ठीक विकांता सब्सक्वनवें रिको कि आतना आपके चरुनों को छोड़ कर तर आि च्शोड़ करंद क्या होता कि लचा आत्य हूंट कर आपको यहाद र आप लोग छोड़ कर आगे देगे अधम का अर्थ है नीच मनुस्या पाप आत्मा ठीक उद्धारे का अर्थ है उद्धार किया क्या क्या उद्धार उनका उद्धार किया गया दनुज दनुज का अर्थ क्या होता है दानव क्या लिखेंगे आप यहाँ पास दानव लिखेंगे बास का अर्थ होता है गंध या दुरगंध जिसको बोलते हैं ज़म्वासाना और गंध्या दूर्घंद का अर्थ क्या होता है घं का अर्थ होता है बादल बादल का परियावाची होता है घं ऐसी कि रधाश जी ने एक पंक्ति में कहा था कि प्रभुजी तुम घents रभन हम मौर ध्याям अब यहां कि कर oggi आगे बढ़ते हैं इसका आड़ देखते हैं चकोरा चकोरा एक पक्षी का नाम होता है जो जिसको जो चन्द्रमा होता है उसकी रोसनी चकोड को बहूत अच्छी लगती बहुत प्रियर लगती इसलिए वो जब चंद्रबा निकलता है रात में और उसकी रोशनी होती है तो चकोर पक्षी उड़ता है उसकी तरफ अगला है पूझी पूझी आर्थ क्या होता है धन संपत्ति क्या लिखेंगे इसका अर्थ आप लोग इसकी आगे धन संपत्ति प्यारे बच्चों आगे बढ़ते ह देखते हैं सेकंड दूसरा नंबर प्रस्ण क्या बोल रहा है देखें प्रस्ण सेकंड निम लिखित प्रस्णों के उत्तर संग्छेप में लिखना है स्वीट एंड साड जिसको बोलते हैं चोटा और अच्छा उत्तर लिखना है तो पहला नंबर देखें का नंबर क्या प बहुत सुख आनंद की प्राप्ति होती है दूसरा प्रस्ण देखे क्या बोल रहा है खानमबर अधम का उद्धारक कौन है तो अब लोग उत्तर में लिखेंगे अधम के उद्धारक भगवान श्री राम जी है गहां नंबर प्रस्ण देकिये रैदास किस के आराधक थे 호ंड के पे मीरवाई को कौन सरफन प्राप्त हो गया तो इसका अतर उगा मीरावाई Ladra को रामनाम रत्न रूपी धन प्राप्त हो गया था उन्होंने अपने दोए में क्या दोगा जी मैंने रावर्टन धन प्राप्त हो गया था इतीसरे नमबर प्रस्थन क्यों बाई उस से सही उत्तर चुनिए चार आपसान आपको दिये हैं उनमें से एक सही उत्तर उसको चुन के उत्तर में लिखना है ठीक तो का नंबर देखे का नंबर प्रभुजी तुम चंदन हम पानी पंक्ति किस कव की है प्रभुजी तुम चंदन हम पानी किस कवी ने लिखी है पंक्ति इसका कि तूलसी दास तूलसी दास जी की भक्ति निम्ली में से किस भाव की है तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका देखिए दास भाव की किसकी है दास भाव की दूसरा नमबर आपसन आपका सई हो जाएगा इसका अब आगे बढ़ते हैं देखते हैं गा नमबर गा नमबर कि ब्रज भूमी में किसकी जहाणिया कुझ अधिक मिलती है तो गहा नमबर का आपका उत्तर हो जाएगा आम किसके हो जाएगा आम पहला नमबर आपसान आपका सही है अब आगे बढ़ते हैं आगे है घा बोल रहा है निम लिखित निम लिखित रशनाकारों में से किसका संब कहां था राजस्थान से था यह आपका तीसरा नमबर उत्तर सही हो जाएगे इस प्रशन का तो आगे बढ़ने से हम आपको बद बता दे बच्चों आगे बढ़ने से पहले कि यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्ली प्लीज इसको लाइक किए तो दोस्तो के बाद सभी दोस्तों के पास सेयर कर दीजिए इस चैनल में हिंदी माध्यन के सभी वीडियो आपको प्लब्द करवाया जाते हैं जो की आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे तो आगे बढ़ते हैं देखते हैं फोर्थ नमबर चौथा प्रशन क्या बोल रहा है कि निम लिकित प्रशनों के उत्तर बिस्तार से लिखे बड़े बिस्तार से लिखना है ठीक तो पहला क्या बोल रहा है जहाज का पंक्षी किस बात का प्रतीक है आसाइस पच्ट कीजिए तो इसका आप लोग उत्तर लिखेंगे अपनी नोट्स में लिखे जहाज का पक्ष स्री कृष्ण की अद्रिक्त और किसी अन्य देवता की अराधना नहीं करना चाहता उसे स्री कृष्ण की भक्ती में ही अपार सुख का अनुभा होता है तो आपसे ये भी बनना चाहिए कि ये किस कव की पंक्तिया है कि जैसे उड़ी जहाज का पंक्षी पुनी जहाज में आयो तो किसगी बंदिया है यह सूर दाश जी पंक्षी है जो स्री कृष्ण के अनन्य भक्त हैं तो वीडियो रोक के आप इस उत्तर को असानी से लिख लीजिए उन्हां वीडियो चला के आगे देख सकती है चवथा का दूसरा अरतात खाना मरप्रश्ण क्या बोल रहा है तुलसी ने किस के उद्धार का उलेक किया है तो इसका आप लोग उत्तर लिखे तुलसी दाश जी ने जटायू रूपी पक्षी मरीच रूपी कपट म्रिग सौन म्रिग और बालमीग जैसे डाकू अहिलिया र रूपी पत्तर और यमलार जुन रूपी ब्रिक्च के उद्धार का उलेक किया है तो इसका उलेक थोड़ा सा देख लेते हैं वर्णन देख लेते हैं जटायू पक्षी सीता हरन के समय सीता को बचाते समय रावण से संगर्स में घायल हो गया था मारीज रावण का और दू इसरे नमर बाल में इक जी क्कॉँ थे बाल में पहले एक डागू थे परन्तु राम का उल्टा नाम लेते लेते रिस्व बन गये और अहिल्या गौतम रिस्की पत्तनी थी जो स्राब के कारण पत्थर की सिला बन गई थी यह और यमलार जुन स्राब के कारण बिक्च बन ग कि रेदास जी ने भगवान से अपना सम्मंद इस्थापित करते हुए प्रभ को चंदन और स्वयम को पानी प्रभ को बादल स्वयम को मोर और प्रभ को चंद्रमा स्वयम को चकोर प्रभ को दीपक स्वयम को उसकी बाती और प्रभ को मोती तथा स्वयम को धागे की उपमा दे इसका देखे किमीरा की बक्ति भावना पर अपने बिचार प्रगट कीजिए तो उत्तर है मीरा की भक्ति माधोर्य भाव की है उनकी भक्ति में स्रीक्रिष्ण के प्रति अनन्न प्रेम समाया हुआ है उन्होंने भगवान स्री कृष्ण को अपने पति के रूप में स्विकार किया गिर्धर गोपाल के प्रेम में उन्होंने लोक लाज सब छोड़कर उन्हीं से अपनी प्रीत लगाई है उन्हीं की भक्ति में बिला की ब्याकुलता भी है औ पिर आगे देखें फिफ नंबर क्या है इसका फिफ नंबर ये देख लेते थोड़ा से क्या बोल रहा है कि निम लिखित पंतियों का आसा इस पर कीजिए तो इसका उत्तर लिखने के लिए आप लोग पीछे वाला वीडियो हिंदी का जो पीछे वाला पार्ट था वो इसका भी अर्थ आपको मिल जागा हम आपको बता चुके हैं अगर जो आप उस वीडियो को पूरा देखे हैं तो इसको याद करने का सकता नहीं होगी आप वीडियो को एक दोबर देखें आसानी से वह माइंड में बैठ जाएगा इसी तरह से अगला भी है चटमा नंबर क और निम लिखित्मंतियों का संदर्म सहीद भाव इस परष्ट कीजिए इसका भी अर्थ लिखना है तो आप उस वीडियो को देख लेंगे तो आप आपका ये भी काम हो जाएगा ये भी क्लियर हो जाएगा ठीक तो कौन सा है का नंबर देखे प्रभ जी तुम चंदर हम प सब्सक्राइब करने से क्या होता है कि आपके पास तक सूचना पहुंचने लगती है वीडियो की ठीक अपने मित्रों के पास भेजिए वीडियो को उनको भी चैनल में जोड़िए ताकि ज्यादा ज्यादा हम लोग हो सके और लाइव भी हम आपको पढ़ा सके तापका टेस सब्सक्राइब हो सके और इस पार्ट में जो भी आगे दिये हुए हैं ब्याकरन है तत्सम तत्भाव कुछ भी हैं आप ब्याकरन का टंसन ना लीजिए हम आपको ब्याकरन की वीडियो अलग से उपलब्द कराएंगे और आप लोग पूरा वीडियो तो देखते नहीं व्य करिए तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैहिन जैभाव